इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी प्ले स्टोर से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो पर ये डाउनलोड नहीं हो रहा है, या तो ये पेंडिंग बता रहा है या ये कट हो जाता है, आधा डाउनलोड होता है फिर ये कट हो जाता है, तो इसको कैसे हम ठीक करें, क्या तरीका है इसका, आइए जानते हैं। तो आपको तीन चार तरीके फॉलो करने हैं। सबसे पहले ये चेक करिए कि आपका नेट चालू है कि नहीं, और ये चेक करिए कि आपका नेट चल रहा है कि नहीं। साथ ही में आप ये भी चेक करिए कहीं आपकी जो डेली डेटा लिमिट होती है वन जी बी या टू जी बी, कहीं वो तो ख़त्म नहीं हो गई है, उसको चेक करिएगा। उसमें क्या होता है कि अगर हमारा नेट ख़त्म भी हो जाता है तो हम प्ले स्टोर में कुछ सर्च करेंगे तो वो शो तो हो जाएगा, इंस्टॉल पे लगाएंगे इंस्टॉल पे लग जाएगा, पर वो पूरी तरीके से डाउनलोड नहीं होता है। अगली चीज़ आप ये देखिए, आपको प्ले स्टोर में जाना है, आपको इसके होम पेज पे आना है। यहाँ पे आपको ऊपर एक गोल आइकन मिलेगा, इस पे आपको टच करना है और आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन जिसका नाम होगा माई ऐप्स एंड गेम्स। इस पे टच करें, आपको मिलेगा यहाँ पे इंस्टॉल या अपडेट। आप चेक करिए आपका कोई एप्लीकेशन यहाँ पे अपडेट हो रहा होगा या डाउनलोड हो रहा होगा। आप देख सकते हैं मेरा एप्लीकेशन यहाँ पे एक डाउनलोड हो रहा है। इन्हीं में चेक करिएगा, यहीं पे कहीं मिलेगा, यहाँ देखिए या लाइब्रेरी में चेक करिए, आपको मिल जाएगा। इससे आप फ़िलहाल कट कर दीजिए और अब चेक करिए कि आपकी दिक्कत सॉल्व होती है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारी दिक्कत सॉल्व हो गई होगी, तो हम चेक कर लेते हैं। बाकी आपको मैं एक और तरीका बताता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ पहले। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया है लगभग, दोबारा करते हैं हम यहाँ पे फिर से लगाते हैं हम इंस्टॉलिंग पे और ये जल्दी से इंस्टॉल हो गया है। अगर आपका फिर भी नहीं होता है तो आपको सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा ऐप्स, थोड़ा नीचे आइए, आपको ऐप्स मिल जाएगा, इस पर टच करें, आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स, ये आपके सारे ऐप्स ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हो जाएंगे। नीचे आपको आना है, आपको मिलेगा गूगल प्ले स्टोर, ढूंढ लीजिए, आप सर्च कर सकते हैं डायरेक्ट। तो मैं ढूंढ लेता हूँ यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर, नीचे की तरफ जाके ये रहा, इस पर टच करिए और आपको मिलेगा यहाँ पे स्टोरेज या नीचे की तरफ स्टोरेज पे जाइए और क्लियर डेटा कर दीजिए। चिंता ना करें, आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होएगा। और अब चेक करिए कि आपकी दिक्कत सॉल्व होती है कि नहीं। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करें।